Welcome to my channel. आज इस वीडियो में दिखाने जा रहा हूं कि ICICI Bank की atm se rupya kaise nikale। Step by step full process देखने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। शुरू करने से पहले आप सबको GRN OFFICIAL YouTube channel में बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए। सबसे पहले ATM कार्ड को ATM मशीन के अंदर कीजिए और स्क्रीन में देखते हैं। स्क्रीन में दो ऑप्शन दिखाई दे रहा है, एक डोमेस्टिक और एक इंटरनेशनल। तो हम डोमेस्टिक को सिलेक्ट करते हैं। उसके बाद लैंग्वेज सिलेक्ट करना होगा, बांग्ला, हिंदी और इंग्लिश, ये तीन लैंग्वेज है तो हम इंग्लिश को सिलेक्ट करते हैं। उसके बाद पिन एंटर करना पड़ेगा, जो आपका जो फोर डिजिट का पिन है उसको एंटर कीजिए। नीचे कीबोर्ड दिया है, कीबोर्ड में एंटर करने के बाद यहाँ पर कंटिन्यू ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आप क्लिक कीजिए। क्लिक करते ही इस तरह पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन दिख रहा है। पहला ऑप्शन मोबाइल बैंकिंग रजिस्ट्रेशन, दूसरा ऑप्शन पिन चेंज, तीसरा option mini statement, Aadhaar updation, balance inquiry और कैश withdraw. तो मैं कैश withdraw करना चाहता हूँ, इसलिए जो लास्ट ऑप्शन है कैश withdraw उस पर क्लिक करते हैं। उसके बाद तीन ऑप्शन आ जाता है। अगर आपका अकाउंट सेविंग्स अकाउंट है तो पहला जो ऑप्शन है सेविंग्स, उस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद कितना रुपया आप उठाना चाहते हैं उसको लिखना पड़ेगा। तो मैं पाँच सौ रुपया उठाना चाहता हूँ, इसलिए पाँच सौ लिख लिया। अमाउंट लिखने के बाद यस कीजिए। यस करने के बाद प्रोसेसिंग होगा और आपका रुपया निकल आएगा। आपको कुछ देर इंतज़ार करना होगा। उसके बाद यहाँ पर जो बॉक्स दिख रहा है, यहाँ से पैसा बाहर निकल आएगा। पैसा बाहर निकल आ चुका है। मैंने पाँच सौ रुपये का withdraw किया और सौ रुपये का पाँच नोट बाहर निकल आ गया। उसके बाद स्क्रीन में देखते हैं, स्क्रीन में येस और नो दिख रहा है। अगर आप अपना बैलेंस चेक करना चाहते हैं तो येस कीजिए, अगर नहीं चेक करना चाहते हैं तो नो कीजिए। तो मैं अवेलेबल बैलेंस देखना नहीं चाहता, इसलिए नो कर दिया और प्रोसेसिंग होते ही ATM कार्ड को बाहर निकाल लीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूलिए और इस तरह के वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए। Thank you.